जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोरोना की शुरुआत चीन के वुहान शहर से हुई है। सबसे पहले कोरोना का मरीज चीन के वुहान शहर में ही मिला था। फिर यहाँ वायरस कुछ दिनों में इतना फैलता गया कि वुहान शहर के हज़ारों लोग इसकी चपेट में आ गए और धीरे-धीरे यहाँ वायरस चीन के वुहान शहर से निकलकर यहाँ पूरे चीन में फैल गया। फिर धीरे-धीरे इसने पूरे विश्व में दस्तक दे दी और आज के टाइम में लगभग पूरे विश्व में corona virus फैल गया है। अगर हम डब्ल्यू एच ओ की माने तो पूरे विश्व को चीन ने गुमराह किया है। corona virus का पहला मरीज 10 जनवरी को मिला था, ऐसा चीन का कहना है। अगर हम डब्ल्यू एच ओ की माने तो कोरोना ने चीन में दिसंबर में ही दस्तक दे दी थी और चीन ने डब्ल्यू एच ओ को बताया कि corona virus का पहला मरीज 10 जनवरी को मिला है, जबकि कोरोना की शुरुआत दिसंबर में ही हो गई थी। और चीन और चीन इसे यहाँ कहकर टालता रहा कि यहाँ एक निमोनिया बीमारी है। चीन ने पूरे विश्व को गुमराह किया है। इसके अलावा चीन ने पूरे विश्व को खतरे में डाला है। कोरोना को लेकर अमेरिका सबसे पहले सामने आया था, जब चीन ने कहा था कि corona virus की उत्पत्ति सुअर और चमगादड़ के मांस से हुई है, तो अमेरिका ने सामने आकर कहा था कि कहीं ऐसा तो ना हो कि चीन के वुहान शहर से ही कोरोना की उत्पत्ति हुई हो, क्योंकि चीन के वुहान शहर में बहुत बड़ी चीनी लैब थी और किसी वैज्ञानिक की छोटी सी गलती के कारण यहाँ वायरस लैब से निकलकर बाहर आ गया हो, क्योंकि सबसे पहले corona virus की शुरुआत चीन के वुहान शहर से ही हुई थी। और आज के समय में चीन के वुहान शहर में इस लैब का कोई भी अता पता नहीं है। और अगर हम मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो इस लैब में जितने भी वैज्ञानिक काम करते थे उनका भी कोई भी अता पता नहीं है। यानी कि चीन ने ना कि डब्ल्यू एच ओ बल्कि पूरे विश्व को गुमराह किया है। अब चीन से कोई भी कोरोना के आंकड़े सामने नहीं आ रहे हैं। एक समय ऐसा था कि चीन में कोरोना के आंकड़े लगातार बहुत ही तेज़ी से बढ़ते जा रहे थे। अब कोरोना से संबंधित कोई भी आंकड़े चीन से सामने नहीं आ रहे हैं और ना ही कोरोना से संबंधित कोई भी न्यूज़ चीन से सामने आ रही है। यानी कि चीन ने खुद तो इस वायरस को कंट्रोल कर लिया है, लेकिन पूरे विश्व को चीन ने खतरे में डाल दिया है, जो कि अभी तक भी इस खतरे से बाहर नहीं आ रहे हैं। हमारी तो corona virus के बारे में यही राय थी। आपका क्या कहना है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर लेना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।